हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा दो सौ पैंसठ ई के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछली धारा का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको CrpC का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं CrpC की धारा दो सौ पैंसठ ई के बारे में। ये कहता है मामले का निपटारा। तो मामले का निपटारा न्यायालय के द्वारा किस प्रकार से किया जाएगा या न्यायालय के द्वारा किस व्यक्ति को, उस अभियुक्त व्यक्ति को कितना दंड दिया जाएगा या परिवादी व्यक्ति को यानी कि जिसने शिकायत की है उसको कितना जो है उसके हिसाब से प्रतिकर दिया जाएगा। प्रतिकर दिया जाएगा यानी कि उसका जो भी खर्चा हुआ है या जो भी उसका नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करवाई जाएगी। तो किस प्रकार से क्या-क्या किया जाएगा इसके संबंध में यहाँ पर CrpC की धारा दो सौ पैंसठ ई में बता दिया गया है। क्या लिखा हुआ है इस संबंध में? इस संबंध में लिखा है कि जहां धारा दो सौ पैंसठ घ यानी धारा दो सौ पैंसठ डी के अधीन मामले का कोई संतोषप्रद निपटारा तैयार किया गया है, वहां न्यायालय मामले का निपटारा निम्नलिखित रीति से करेगा। क्या क्या करेगा न्यायालय? भैया पहले पहले पॉइंट में ये बता दिया गया कि न्यायालय पीड़ित व्यक्ति को धारा दो सौ पैंसठ घ के अधीन निपटारे के अनुसार प्रतिकर देगा। प्रतिकर देगा यानी कि उसका जो भी खर्चा हुआ है, उसका जो भी नुकसान हुआ है, उसका नुकसान की भरपाई करेगा। किसके? जिसने शिकायत की है या जो कहें कि शिकायत करता है या जो कहें कि पीड़ित व्यक्ति जो है उसके नुकसान की भरपाई करेगा, पहली चीज। दूसरी चीज ये कि और दंड की मात्रा आ, क्या है, अभियुक्त को यानी कि अभियुक्त को दंड मिलना चाहिए, तो दंड की मात्रा अभियुक्त को सदाचार की परिवीक्षा पर या धारा 360 के अधीन भर्त्सना के पश्चात छोड़ने अथवा अपराधी परिवीक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन या तत्समय किसी प्रवृत्त विधि के अधीन यानी कि उस समय जो कानून चल रहा हो यानी कि उसके अनुसार उन्नीस सौ तिहत्तर में बना थी न, बनी थी ना CrpC, उसको तो हो गए पचास साल। तो उस समय जिस समय ये काम हुआ है, जिस समय ये घटना हुई है, जिस समय अभियुक्त को पकड़ा गया है, उस समय यदि कोई दूसरा कानून चल रहा हो तो उसके अनुसार या फिर परिवीक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के अनुसार क्या किया जाएगा, अभियुक्त के संबंध में कार्रवाई करने के विषय में पक्षकारों को सुनवाई करेगा और अभियुक्त पर दंड अधिरोपित करने के लिए पक्षावर्ती खंडों में निर्दिष्ट प्रक्रिया का पालन करेगा। यानी कि परिवीक्षा अधिनियम के अंतर्गत यदि उसको भर्त्सना के साथ छोड़ना है, कि ऐसा कह के छोड़ना है कि भैया अब ऐसी कार्रवाई नहीं होना चाहिए, अब ऐसा कोई काम नहीं होना चाहिए, अभियुक्त को इस प्रकार से समझाया जाए कि न्यायालय के द्वारा कि भैया अब ऐसा ऐसी कोई कार्रवाई मत करना, अब ऐसा कोई काम मत करना ताकि आपको इस प्रकार से दंड का भागी बनना पड़े, इस प्रकार की बात कह करके छोड़ा जा सकता है।
है ना। इस प्रकार से यानी कि न्यायालय जो है उसको चेतावनी देकर के छोड़ सकता है। किसको? अभियुक्त को। पहली चीज तो ये हो गई, किसके अंतर्गत? उस समय कोई विधि चल रही हो, उस समय कोई कानून चल रहा हो जिस समय अपराध किया गया हो, या तो उस विधि के अनुसार, या फिर क्या है, अपराधी परिवीक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के अनुसार ऐसा किया जा सकता है। अब पॉइंट नंबर ख में बताया, पॉइंट नंबर दो में कि पॉइंट नंबर एक के अधीन, अभी हमने जो पढ़ा उसके अधीन पक्षकारों की सुनवाई करने के पश्चात यदि न्यायालय का यह मत है कि धारा 360 या अपराधी परिवीक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन या तत्समय किसी प्रवृत्त विधि के अधीन, यानी उस समय जो कानून चल रहा था उसके अधीन अभियुक्त के मामले में, जो अभियुक्त के मामले में आकर्षित होते हैं, तो वह यथास्थिति अभियुक्त को परिवीक्षा पर छोड़ सकेगा या ऐसी किसी विधि का लाभ दे सकेगा। परिवीक्षा पर छोड़ सकेगा यानी कि आठ पंद्रह दिन के लिए उसको छोड़ के देख लेगा। यदि उसने ऐसा काम नहीं किया, जो अभियुक्त ने यदि कुछ गलत काम नहीं किया, या ये कहें कि वह अपराध नहीं किया, तो फिर उसको आगे देखेंगे, लेकिन परिवीक्षा पे अभी छोड़ देंगे उसको, उसको चेतावनी दे करके छोड़ दिया जाएगा, उससे कोई बॉन्ड भरवा करके उसको छोड़ दिया जाएगा, है ना। उसको और भी कोई लाभ दे सकना है तो वो दे सकते हैं। लेकिन एक बात और है, किन्हीं मामलों में ऐसा होता है कि कानून में ये लिखा जाता है कि भैया कम से कम इतनी सजा तो उसको देनी ही पड़ेगी। ये किसी किसी मामले में लिख देते हैं कि भैया कम से कम छः महीने की सजा तो देनी पड़ेगी और ज़्यादा से ज़्यादा जो है सात साल की सज़ा उसको दी जा सकती है। इस प्रकार की बातें लिखी जा सकती हैं कानून में, किसी अपराध में, किसी अपराध की धारा में इस प्रकार की बातें लिखी होती हैं। यदि ऐसा लिखा गया है कि भैया कम से कम इतनी सज़ा तो देनी ही है, तब क्या करेगा न्यायालय? तो इसके संबंध, और जहाँ तो यहाँ तो निपटारा हुआ है, समझौता हुआ है, और समझौते में लेन देन भी हुआ है, और लेन देन के आधार पर जो है परिवादी ने अभियुक्त को माफ कर दिया है, लेकिन मामला तो ऐसा है ना कि भैया कम से कम इतनी सजा तो उसको देनी ही पड़ेगी। तब ऐसे समय में न्यायालय क्या करेगा? तो यहाँ पर यह लिख दिया गया कि खंड क के अधीन पक्षकारों को, खंड ख के अधीन, खंड ख के अधीन पक्षकारों को सुनने के पश्चात यदि न्यायालय को यह लगता है कि अभियुक्त द्वारा किए गए अपराध के लिए विधि में यानी कि कानून में न्यूनतम दंड उपबंधित किया गया है, तो वह अभियुक्त को ऐसे न्यूनतम दंड के आधे का दंड देगा, आधे का दंड दे सकेगा। कहने का मतलब यह है कि यदि कानून में ये लिख दिया गया है कि कम से कम छः महीने की सज़ा तो इस अपराध के लिए है, ज़्यादा से ज़्यादा सात साल की सज़ा दी, दी, दी जा सकती है, तब ऐसे समय में क्या होगा, कम से कम छः महीने की सज़ा है तो, तो ऐसे समय में न्यायालय उसको तीन महीने तक की सज़ा दे सकेगा। ऐसा है कि छः महीने की सज़ा तो कम से कम देनी थी, अब निपटारा हुआ है, तो ऐसे समय में कम से कम तीन महीने की सज़ा दे, दे सकता है न्यायालय।
ऐसा लिखा हुआ है कि दे सकेगा, ये नहीं लिखा हुआ है कि देगा, यानी कि कम से कम तीन महीने की सजा दे सकता है। अब पॉइंट नंबर ख में लिख दिया गया, पॉइंट नंबर चार में कि खंड ख के अधीन पक्षकारों को सुनने के पश्चात यदि न्यायालय को यह पता चलता है कि अभियुक्त द्वारा किया गया अपराध खंड ख या खंड ग के अंतर्गत नहीं आता है, खंड ख के अंतर्गत मतलब कि उसको परिवीक्षा पे छोड़ दिया जाए, चेतावनी दे के छोड़ दिया जाए, बॉन्ड भरवा के छोड़ दिया जाए, ऐसा अपराध नहीं है उसका। या खंड ग के अधीन ऐसा अपराध भी नहीं है कि कम से कम छह महीने की तक की सजा उसको दी जानी चाहिए तो फिर आधी सजा उसको दे दें, ऐसा भी नहीं है। तो फिर न्यायालय क्या करेगा, यानी कि दोनों नियम उस पर लागू नहीं होते हैं, तब ऐसे समय में न्यायालय क्या करेगा, तो न्यायालय ये देखेगा कि फिर उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कितनी सज़ा दी जा सकती है, उसकी एक चौथाई सज़ा जो है न्यायालय दे सकता है। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा उसमें सात साल है या आठ साल है, तो उसका एक चौथाई कितना होगा, यदि आठ साल है ज़्यादा से ज़्यादा की सज़ा तो फिर दो साल तक की वो सज़ा दे सकेगा। दे सकेगा का मतलब ये है कि दे सकेगा, कहने का मतलब ये कि ये बाउंड नहीं है कि दो साल की सज़ा देगा ही, वो कम से कम मतलब दे सकता है। जहां आठ साल तक की सज़ा दे सकता था वह दो साल तक की सज़ा दे सकता, कम भी दे सकता है। तो इस प्रकार से यहाँ लिख दिया गया कि यदि न्यायालय को ऐसा पता चलता है कि अभियुक्त द्वारा किया गया अपराध खंड ख के अंतर्गत भी नहीं आता है और खंड ग के अंतर्गत भी नहीं आता है, तो वह अभियुक्त को यथास्थिति ऐसे अपराध के लिए उपबंधित या बढ़ाए जा सकने वाले दंड के एक चौथाई भाग का दंड दे सकेगा, यानी एक बटे चार का दंड दे, दे सकेगा। जहां आठ साल तक की सजा हो सकती थी वहां पर दो साल तक की सजा उसको दे सकेगा। देगा ऐसा नहीं लिखा है, दे सकेगा ऐसा लिखा हुआ है। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया CrpC की धारा दो सौ पैंसठ ई के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको CrpC का अगला वीडियो भी मिलेगा। आईपीसी, CrpC और भारतीय दंड संहिता यानी कि भारतीय संविधान से रिलेटेड संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। यानी कि तीन चीज़ों के वीडियो मिलेंगे आपको यहाँ पे, भारतीय संविधान, आईपीसी और CrpC के संपूर्ण वीडियो यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।